Hey guys welcome back to my channel अभी recently एक अपडेट आ है आपको पता ही हो कि XM variant जो था टाडल ट्रोस का वो डिसकांटरी ही हो चुका है उसके जगह पे XE Plus variant लाँच हो था जिसके उपर मैंने वीडियो अल्रेडी बना चुका है तो अभी एक और अपडेट आ है XE, XE Plus, XM Plus इन तीन वेरियंट्स के अंदर एक अपडेट आया है XT से तो आटोमेटिक AC आना चालू जाता है तो मैं आपको बता दूँ जो पहले नॉप्स आते थे हैं यहाँ पे तो यहाँ जो नॉप्स आते थे AC अउफ करने के मैनुली तो वो नॉप्स को अट आगे मैं आपको एक इमेज शियर कर रहा हूँ अभी आप देखेगा स्क्रीन पर तो जैसे कि आपने इमेज देखा सेम ऐसी है टाड़ पंच में सेम आता है नॉप नहीं आता उसमें मैनुल वाला जैसे अल्ट्रोस के बेस में आता था जो टाड़ पंच की जो प्योर मतलब जो बेस वेरेंट परसोना वेरेंट है बेस वाली उसमें भी ऐसी उनिट आता है बट आटो के जगह यहाँ एसी लिखा है एट जो मैनल कंट्रोस थे नॉप से कंट्रोल जिसको करते थे वो बटन्स पे कंट्रोस कर दे गया है तो यह बहुत प्यारा लुक देता है अच्छली ऑटोमेटिक वो इडल स्टार्ट स्टॉप था तो कारबन थी अब आउन हो गई है तो कुछ ऐसा लुक देता है तो काफी अच्छी लगती बेस मॉडल भी काफी अच्छी लगी है अब तो मैंने जैसे की इमेज शेयर किया आप से वो मेबी एक्जम प्लस की प्लस वेरेंट की इमेज है वो ठीक है एक्जम प्लस वेरेंट की इमेज है जिसमें आपको AC unit देखने को मिली उसमें automatic नहीं है automatic की जगह AC लिखा रहेगा उसमें manual knobs की जगह आपको यह अच्छा दे दिया गया है तो काफी अच्छा improvement किया गया है TADA की तरफ से जो पराने owners थे काश उनके साथ भी ऐसा मदब पहले सी TADA को यह सोचना था बट बोलते हैं कि जो पहला प्रोड़क्ट रहे थे TADA का Ultros जो भी मदब जो भी cars निकालती है अपना प्रोड़क्ट उसमें updates आते रहते हैं और कई बार काफी अच्छे updates आ जाते हैं जैसे कि इसका आया है XZ, XZ+, XM+, Vienings में तो गाइस यही share करना चाता था मैं आप सभी के साथ यह वीडियो अगर आपको पसंद है और जरूर लाइक करिएगा और शेयर करिएगा Ultros जोनर्स के साथ पे तो यह update आया है XZ, XZ+, XM+, Vienings के अंदर तो गाइस काफी अच्छे लग रहा है आप जैसे कि इमेज में आपने देखा होगा तो वीडियो को end करते ही पे यही एक information आप सभी को मैं देना चाहता था Thank you so much guys, मिलते नेक्स वीडियो में Till then subscribe my channel, bye